जय महा काल मित्रो कैसे हैं आप सब मुझे उमीद है आप सब ही अच्छे होंगे, स्वस्त होंगे, एबं मजे में होंगे दोस्तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने बाला हूँ कि आर नाम बाले जातक यदी साधी करते हैं तो आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तो यदी आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर देना है एबं वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है उसके बाद वीडियो क द्यान से सुनना है तो आईए अब वीडियो की सुरुवात करते हैं। मित्रो आर नाम बाले जातक एबम आर नाम बाले जातक यदी किसी भी प्रकाड के संबंध में आते हैं तो आप दोनों के बीच में एक शमानता बहुत ज्यादा होती है। इस नाम के जो जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीबन में एक दूसरे के गुनों से एक दूसरे के विक्तित्तु से बहुत ज्यादा प्रभावित होते हैं। इबम हमेशा अपने जीबन में एक दूसरे के प्रती बहुत ज्यादा इमानदार, बहुत ज्यादा वभादार होते हैं। इबम कभी भी अपने जीबन में एक दूसरे के साथ में कोई भी छल कपट या धोखा धड़ी बिलकुल भी नहीं करते हैं। एबम इनके इस सुभाब के कारण इन दोनों के बीच में जो बंधन बनता है वो बहुत जयादा रोमान चक एबम मधुर होता है वैसे इसके अलाबा यदि आर नाम बालों की बात करे तो आर नाम बाले जो भी जातक होते हैं वो बहुत जयादा महनती बहुत जयादा परिस्रमी होते हैं इबम हमेशा अपने जीवन में अपने समय को बहुत जयादा महत्तु देते हैं कभी भी अपने जीवन में अपने कीमती समय को बढ़वाद करना या अपने समय का मिस यूज करना पसंद बिलकुल भी नहीं करते हैं लेकिन वित्रो इसके अलाबा इस नाम के जो जातक होते हैं वो सुभाब से बहुत जयादा क्रोध ही बहुत जयादा गुस्यल होते हैं दोनों के बीच में आपसी तनाब, आपसी मन मुटाब बहुत जयादा होता है। एबम ऐसे समय में आप दोनों के बीच में जो बंधन बनता है वो बहुत जयादा संकट में आ जाता है। लेकिन इसके अलाबा इस नाम के जो जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीवन में एक दूसरे के बीचार का सम्मान, एक दूसरे के दृष्टी कोन का सम्मान बहुत जयादा करते हैं। एबम कभी भी अपने जीवन में एक दूसरे की बातों को काटना या एक दूसरे की बातों को अनसुना करना पसंद बिल्कुल भी नहीं करते हैं। एबम ऐसे समय में फिर जो बंधन बनता है वो बहुत जयादा मधूर हो जाता है। मित्रो आर नाम वाले लोगों के बारे में इतनी बातें जानने के बाद यदि हम ये जानना चाहें कि आपको शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। दोस्तों आप दोनों के बीच में जो बंधन बनेगा वो बहुत जयादा मजबूत रहेगा यानि कि आपको शादी अवज से करनी चाहिए दोस्तों मुझे उमीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा साथ में इस पेशल दुनिया को आपने सबस्क्राइब कर दिया होगा एबं वीडियो के नीचे में अपने इस्ट देबता का नाम आप अवज से कमेंट कर दे एबं वीडियो हर जगह सेयर कर दे तो ह मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद